Hello, Good Morning Students, Welcome Back in Your Math Class तो जो इसी कि आज हम करने वाले हैं, Chapter 7, जो हमने कल किया था, उसके First 1 and 2 Questions हमने किये थे Like और Unlike Decimal कौन से होते हैं? तो आज हम करने वाले Convert, वो भी क्या? Unlike Decimal से Like Decimal ठीके, तो ये Group से बने हुए यहाँ पे उन्होंने दिये हैं और हमें क्या करना? Unlike Decimal से Like Decimals करने कुछ बच्चों को प्राब्लम हो रहे थी कि पता नहीं लग रहे था मैं Like Decimal कौन सा है? Unlike तो मैं पहले यही चीज़ क्लियर करते हूँ कि Like कौन सा था? Unlike देखे, 12, हमें सिफ ध्यान रखना है, यह जो Point दिया है, इसके बाद के Numbers तो यहाँ पर देखे, 1, 2, 3, पहले हम Compare करते हैं, 1, 2, 3, Decimal के बाद 1, 2, Decimal के बाद 1, तो यहाँ पर देख सकते हो कि Decimal के बाद हर Place पे Numbers चेंज है, तो इसे बोलते हैं, Unlike Decimal, क्या बोलते हैं? Unlike Decimal, तो आज हमें करना है इसको Convert Like Decimal में, चलिए, मैं आपको समझा रही थी क्या? Like और Unlike Decimal, Unlike से हम लोग क्या कर रहे हैं? Like Decimal बना रहे हैं, मैंने आपको समझा जैसे कि हम पहले इसको Compare कर लेते हैं, यह अभी क्या है? Unlike Decimal, अब हम इसे क्या करेंगे? अब हम इसे करने जा रहे हैं Like Fraction, चलिए, मैं को समझाती हैं, पहले हम Number लिखते हैं, देखें, मैंने आपको बताया है, 123, 121, तीनो Number चींज है, हमें कैसे पता लगेगी कौन से Number हमें Like करना है, तो यह दोनों Number हमें Like करने हैं, देखें, यहां पे 3Dsit है, तो हमें इनके इसमें भी क्या करना है? 3Dsit लगानी है, चलिए, पहले इसको as it is लिख लेते हैं, 12.001, कॉमा पुट करेंगे, 9.01, अब आप में एक 0 और एट करने हैं, क्यों है, कि 1, 2, 3 हो जाएगा, ठीके, कॉमा लगाएंगे, 129.100, तो यह देखें, 3, 3 प्लेसिस आपके दोनों जगा हो गए हैं, तो इसी तरीके से आपको बाकी सारे question भी करने हैं, मैं आपको समझारती हैं, तो अब देखें, 123, 123, 123, 123, तो यह देखें, यहाँ पे क्या हो गए, तीनों नमबर equal हो गए हैं, तो इसलिए अब यह क्या बन गया है, like fraction बन गया है, decimal बन गया है, तब यह like decimal है, यह unlike, अब मैं दूसरा compare करके आपको दूसरा भी दिखा देती हूँ, यह e लिया है मैंने उसी का, question 4 का, 1, 2, यहाँ 1 है, तो देखें, same कि हमें क्या करना है, इसमें 1 है, यहाँ पे 1, 2 है, तो अब क्या करेंगे, 8.52,10.40, तो यह आपका क्या बन गया, यह बन गया, like fraction, यह भी आपका क्य क्या है, like decimal, और यह भी आपका क्या बन गया, sorry बेटा, fraction बोला था, यह क्या है, like decimal, दोनों तरफ equal हो गया है, numbers, हमने जो compare के थे, तो यह भी हो गया, like decimals, अब जो remaining sum मैं आपको खूद करने साथ में, मैंने यहाँ पे देखी, third part है, जो आपको copy में नहीं करना, book में ही करना है, मैंने यहाँ पे किया है, statement are correct, और नहीं है, तो no लिख देना है, बस आपको और कुछ नहीं करना है, zero point, जैसे मैंने आपको compare करना सिखा है, वैसे ही आप इसकी कर लेजेगा, जैसे कि मैंने यहाँ पे answer mention भी किये हुए, कि कौन सा है और कौन सा नहीं है, यह नहीं है, क् क्यों, क्योंकि यहाँ पे unlike लिखा और यह क्या है, like, same यहाँ पे 7.23 and 0.723, यह unlike है, तो yes, 14.1414 and 16.16 are like decimal, yes, यह like है, तो आपको देखे decimal के बात के number देखने, जो कि क्या है equal, इसलिए यह भी yes है, तो आपको यह third book में ही करना है, बाकी fourth के जो remaining questions है, आपको क्या करने है, बाइबाए